हाय एवरीवन तो इस वाली वीडियो में हम अपनी सीरीज़ जावा एंड ऊप्स के मॉड्यूल वन जावा की टॉपिक थ्री की बात करने वाले हैं। ठीक है तो देखो टॉपिक थ्री है क्या? जेडीके एंड जेवीएम आर्किटेक्चर देखो, इससे लास्ट वाली वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? इससे लास्ट वाली वीडियो में ऐसा कुछ पढ़ा था कि सबसे पहले कोड होता है हमारे पास, उसको कंपाइल करते हैं यूजिंग जावा सी एंड जो भी हमारी डॉट क्लास फ़ाइल बनती है, उसको हम रन करते हैं यूजिंग जावा ठीक है यूजिंग जेवीएम जावा ये बात करी थी कि हम ना डायरेक्टली अगर हमारा कोड कंपाइल हुआ तो सी प्लस प्लस में क्या हो रहा था, ये डायरेक्टली कौन चला रहा था? ओएस ओएस इसको रन टाइम एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर रहा था। बट उसकी वजह से हमने प्रीवियस वीडियो में इसके इश्यूज़ देखे कि क्या क्या इसकी वजह से इश्यूज़ हो रहे थे। तो जावा ने इसको एक बाइट कोड में कन्वर्ट किया था। एंड इस बाइट को कोड को कौन हैंडल कर रहा था? जेवीएम ठीक है तो इस वाली वीडियो में हम JDK means actual Java Java के अंदर क्या क्या होता है कौन कौन सी, किस टाइप की लाइब्रेरीज डिस्ट्रीब्यूट होती हैं एंड जेवीएम की वर्किंग देखने वाले हैं। ठीक है तो देखो जावा का आर्किटेक्चर कुछ इस टाइप का होता है कि ना, जो ओवरऑल जा, जावा होती है मीन्स जावा का ना एक पैकेट होता है जिसके अंदर कंप्लीटली जावा के जो भी फंक्शनैलिटीज हैं जो भी लाइब्रेरीज हैं जेवीएम जेआरई जो भी चीज़ उसमें होनी चाहिए वो उस पैकेट के अंदर होती है। तो उस कंप्लीट पैकेट को या फिर किट को हम क्या कहते हैं? जावा डेवलपमेंट किट ठीक है? जावा डेवलपमेंट किट तो अगर हम अपने सिस्टम पर जावा चलाना चाहते हैं तो हमें ये किट को डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है? ये किट अपने साथ जेआरई ले आती है मींस रन टाइम एनवायरनमेंट और जो भी लाना होता है वो एक पैकेट में बंद करके ले आती है। बस हमें इस पैकेट को करना पड़ता है इंस्टॉल, ठीक है? अब जेडीके में दो चीज़ें होती हैं, देखो ये कंप्लीट जेडीके है। जेडीके में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए? देखो पहला काम होता है हमारा कोड, दूसरा का, काम होता है कोड को कंपाइल करना, तीसरा काम हमारा क्या होता है इस कोड को रन करना, ठीक है? अगर सी प्लस प्लस की बात करते हैं तो कोड एक्चुअल जो हमारे पास था वो था कंपाइल जी प्लस प्लस करता था एंड रन उसको ओएस करता था, ठीक है? तो बस अगर सी प्लस प्लस की बात करते हैं तो ये सी प्लस प्लस की अगर किट होती तो इसमें बस जी प्लस प्लस रखा होता है एक कंपाइलर। बट जावा में क्या है, जावा में ये चीज चेक, कौन चेक करता है? जावा सी। जावा सी कमांड लिखते हैं तो वो कंपाइल हो जाता है एंड अगर जावा लिखते हैं तो वो रन हो जाता है। इसका मतलब दो सेपरेट फाइल्स हैं, ठीक है? एक को कहते हैं जावा सी, एक को कहते हैं जावा, ठीक है? एंड इस जावा का इनडायरेक्ट नाम है जेआरई, ठीक है? जेआरई का मतलब जावा रन टाइम एनवायरनमेंट, ठीक है? इस वाले पॉइंट की बात लास्ट वीडियो में भी करी थी कि रन टाइम एनवायरनमेंट होता क्या है, ठीक है? तो JRE stands for Java run time environment. देखो ये हमारा जावा सी रखा है।
ये हमारे पास जावा रखा है, ठीक है। अब हमने क्या कहा था कि ना लास्ट वाली वीडियो में ये बात हुई थी कि ना सबसे पहले कोड होगा, उसको कंपाइल कौन करेगा? कंपाइलर नॉर्मल सा जावा सी, जैसे G plus plus C plus plus में जी प्लस प्लस करता है, वैसे ही नॉर्मल जावा में जावा सी करेगा, ठीक है। तो कंपाइलिंग में तो कोई इशू आने नहीं वाली, क्योंकि मोस्टली लैंग्वेजेस कंपाइल करेंगी, ठीक है। बट जावा में जो फर्क पड़ा वो क्योंकि ये रन टाइम एनवायरनमेंट खुद ही प्रोवाइड कर रही थी, तो इसमें क्या फर्क आना चाहिए, ठीक है। तो लास्ट वाली वीडियो में जब डिस्कस करा था तो देखो ऐसा कुछ था कि जेवीएम, एक पॉइंट डिस्कस हुआ था कि ना जेवीएम होता है जो क्या करता है कि जो भी हमारा काम होना है, जो भी जैस, जैसा भी काम होना है हमारे प्रोग्राम को रन होने के लिए, वो कौन हैंडल करेगा? जेवीएम, ठीक है। तो देखो इसके बाद ऊपर डिस्कस करते हैं कि जेवीएम है क्या। देखो ये जावा, ये जा, ये जावा सी, ये जावा मतलब जेआरई। जेआरई ने क्या कहा? जेआरई ने कहा कि ना मैं ना खुद हैंडल नहीं करूंगा, खुद हैंडल मतलब मैं खुद ना कुछ नहीं करने वाला, मतलब क्या क्या काम होंगे, मेमोरी एलोकेट करना होगा, मेमोरी एलोकेट करना होगा, ठीक है, एंड इस प्रोग्राम को रन करना होगा, ये सब काम होने चाहिए रन टाइम एनवायरनमेंट के, ऐसे कुछ ही तो काम होने चाहिए, और भी काम होंगे तो ठीक है। तो देखो जावा ने क्या कहा इस वाले पॉइंट पे कि ना जावा ने कहा कि ना मैं खुद हैंडल नहीं करने वाला इसको, मैं ना एक पर्सन को हायर करूंगा जिसका नाम होगा जेवीएम, ठीक है। तो देखो ऐसा कुछ चल रहा था फ्लो हमारा कि हम्म, जावा ने खुद नहीं किया, जावा ने क्या करा, जावा या फिर जेआरई कह सकते हैं, इसके पास खुद की लाइब्रेरीज थी, इसने कहा मेरे पास लाइब्रेरीज तो हैं कि काम कैसे कैसे करना है, और इसने एक जेवीएम को करा हैंडल, इसने जेवीएम को करा हायर, ठीक है। जेवीएम की फुल फॉर्म है जावा वर्चुअल मशीन, ठीक है। ये इनिशियली एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, बट जैसे ही हमारे पास काम आया कि ना हमें अपना प्रोग्राम क्या कराना है रन, अगर हमें अपना प्रोग्राम रन कराना है तो हमारे को जेवीएम की जरूरत, मतलब जेआरई ने कहा खुद काम नहीं करने वाला, मैं जेवीएम को हायर करूंगा। तो जेवीएम एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं कर रहा था, बट जैसे ही काम आया तो उसने जेवीएम को हायर किया, किसने? जेआरई को। तो ये इसीलिए इसको वर्चुअल मशीन कहते हैं, मीन्स ये एक्चुअली में एग्जिस्ट नहीं कर रही थी। जैसे ही कुछ काम आया जेआरई के पास, उसने क्या करा, उसने जेवीएम को इम्प्लीमेंट कर दिया, ऐसा कुछ, ठीक है। देखो जैसे ही जेवीएम इम्प्लीमेंट हुई, अब जो भी काम है जेवीएम के पास, मतलब जेवीएम को इंस्ट्रक्शन मिल रखे हैं कि तुझे ये, ये काम करना है, एंड किसका यूज करेगा, इन लाइब्रेरीज का यूज करेगा, इन लाइब्रेरीज का यूज करेगा, एंड जो जो उसको फीचर्स दिए गए हैं, जो जो उसके अंदर इनबिल्ट फीचर्स दिए गए हैं, वो उसके अकॉर्डिंग इस प्रोग्राम को क्या कर देगा, रन कर देगा। ठीक है? तो ये बेसिक सा स्ट्रक्चर होता है जावा का सबसे पहले जेडीके ठीक है? जावा डेवलपमेंट किट उसके अंदर दो पार्ट्स एक जावा एक जावा सी जावा सी कंपाइलर होता है एंड ये जावा होता है। जावा मतलब जावा का रन टाइम एनवायरनमेंट ठीक है? जावा के रन टाइम एनवायरनमेंट में एक चीज़ होती है लाइब्रेरी मीन्स किसको कैसे कन्वर्जन करना है, किसको कितना स्पेस देना है, ये सब। जेआरई खुद कुछ काम नहीं करता जेआरई जेवीएम को हायर करता है एंड उसी टाइम पे हायर करता है जैसे ही उसके पास कमांड आती है कि हमें कोई फ़ाइल को रन करना है, ठीक है? अब देखते हैं मेन काम इसमें किसका हुआ? मेन काम हुआ जेवीएम का। जेवीएम को लाइब्रेरीज दी, देखो जेवीएम को हायर करा प्लस उसको लाइब्रेरीज दी। ये किसने काम किया था? जेआरई ने। बट इसको ओवरऑल रन करने का काम तो अब जेवीएम पे बच गया कि जेवीएम को लाइब्रेरीज मिल रखी हैं जेवीएम को कोड मिल रखा है, अब उसको मेन काम करना है। तो देखो जेवीएम के काम हो क्या क्या सकते हैं? पहला काम हो सकता है उसको क्लासेस लोड करना हो सकता है। रैम पर क्लासेस अगर आएँगी नहीं, अगर हमारा कोड रैम पे आएगा नहीं तो रन कैसे होगा? क्लास लोड करने का काम। दूसरा, मेमोरी एलोकेट करने का काम हो सकता है। ठीक है कि किसको कितनी मेमोरी एलोकेट करानी है। थर्ड काम क्या हो सकता है? एग्जीक्यूट कराना, प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराना, ये सब काम जेवीएम के हो सकते हैं। ठीक है तो इस डायग्राम से देखते हैं एक बार। हम्म ठीक है, देखो ये जो पार्ट है ये है जेवीएम के पास एक क्लास लोडर है जो कि रैम पे जाएगा और जो भी क्लास हमें रन करनी है उसको जाके रैम पे पुट कर देगा, उसका कोड जाके रैम पे पुट कर देगा। इसके बाद ये जो एरिया है ये है मेमोरी एरिया, जो भी मेमोरी असाइन करनी है, ठीक है, जिस टाइप की भी, मान लो मेथड्स के लिए, मतलब फ़ंक्शन के लिए जो मेमोरी असाइन करनी है वो ये एरिया है, ये हीप का एरिया, ये स्टैक का, ये पीसी रजिस्टर्स एंड ये नेटिव मेथड स्टैक्स, ठीक है, ये सारा मेमोरी का एरिया, ये भी कौन हैंडल करने वाला है, जेवीएम, ठीक है। इसके बाद बात हुई थी कि एग्जीक्यूशन इंजन होना चाहिए। अब मेरे पास क्लास लोड हो गई, मेरे पास मेमोरी है, मेरे को अब अपने प्रोग्राम को करना है रन, रन करना है तो मेरे पास उसके लिए एक एग्जीक्यूशन इंजन होना चाहिए, ठीक है, कि किस तरीके से कौन सी लाइन पहले रन होनी है, कौन सी लाइन बाद में रन होनी है, उसके लिए एग्जीक्यूशन इंजन, ठीक है। इसके बाद लास्ट काम क्या था, इन तीन काम के बाद हमें कुछ लाइब्रेरीज की जरूरत पड़ेगी अपने प्रोग्राम को रन करने के लिए, तो ये दो वो लाइब्रेरीज हैं, इनको भी मैनेज कौन करेगा, जेवीएम, ठीक है। देखो अब करेगा कैसे ये, अब पहले ना इन दोनों चीजों का काम देखते हैं, ये दोनों लिखा गया है, ये तो समझ में आ गया, हीप एरिया होता है, ठीक है, मेथड मतलब कि फ़ंक्शन एरिया होता है, ये स्टैक एरिया है, ये रजिस्टर्स हैं, ठीक है, बट ये वाली टर्म्स थोड़ी नहीं है, native method interface and native method libraries. देखो इनका मतलब क्या होता है, जैसे हम्म ये एक सीक्वेंस लिखते हैं एक बार सी सो प्रिंट एफ़ कंसोल पे प्रिंट करता था सी में। अगर हमें सी में प्रिंट करना होता था तो प्रिंट एफ़ लिखते थे। अगर हमें सी प्लस प्लस में प्रिंट करना होता है तो सी आउट लिखते हैं। अगर हमें जावा में लिखना होता है तो हम लिखते हैं system dot out dot print ठीक है? तो इसको शॉर्टकट में सी सो ठीक है? मान लो कि ना अभी हमारी सी प्लस प्लस बनी नहीं थी सी प्लस प्लस अभी बनी नहीं थी, हमारी सिर्फ़ सी बनी हुई थी, ठीक है? एंड सी प्लस प्लस क्या कह रहा था कि ना सी प्लस प्लस को कुछ फ़ंक्शंस चाहिए जो वो खुद इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहता, ठीक है? सी प्लस प्लस के पास ऐसे फ़ंक्शन होने चाहिए जो वो खुद इम्प्लीमेंट करेगा, वो ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड लैंग्वेज के उसको चाहिए, ठीक है? तो उसने सी से बात करी, उसने कहा कि ना सी मेरे को तेरे कुछ फ़ंक्शंस चाहिए जो मैं एग्जैक्टली यूज़ करना चाहता हूँ बट मैं उनके नाम अलग करना चाहता हूँ, ठीक है? तो सी ने कहा कोई इशू नहीं है। सी ने ना अपना प्रिंट एफ़ को छुपा के रखा बट सी ने क्या किया, मान लो एक फ़ंक्शन लिया उसने प्रिंट नाम का, ठीक है? इसमें, इस फ़ंक्शन को बना दिया नेटिव। उसने कहा कि ना मेरा ये जो प्रिंट फ़ंक्शन है और ये जो प्रिंट एफ़ है, ये दोनों सेम काम करते हैं, ठीक है? बट ये जो नेटिव मेथड है ना, इसको कोई और लैंग्वेज यूज़ कर सकती है। सी ने क्या कहा कि ना मेरा ये जो फ़ंक्शन है प्रिंट, ये एग्जैक्टली प्रिंट एफ़ की तरह चलने वाला है, बट इसको कोई और लैंग्वेज भी यूज़ कर सकती है। तो इसने इस मेथड को बना दिया नेटिव। तो ये होते हैं नेटिव मेथड, मीन्स ऐसे मेथड्स जो कि कोई और लैंग्वेज भी यूज़ कर सकती है एग्जैक्टली, ठीक है। अब यहाँ पे सी प्लस प्लस है, यहाँ पे सी का मेथड। अब ये यूज़ सी प्लस प्लस करे कैसे, तो ना एक इंटरफेस प्रोवाइड किया जाता है। सी प्लस प्लस इंटरफेस से बात करेगी और ये इंटरफेस इस सी से बात करेगा, ठीक है। तो इस इंटरफेस को कहते हैं नेटिव इंटरफेस, ठीक है। नेटिव मेथड से बात करने के लिए जो भी इंटरफेस होता है उसको कहते हैं नेटिव इंटरफेस, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्लास लोडर चाहिए, फिर मेमोरी एरिया चाहिए, फिर एग्जीक्यूशन इंजन चाहिए, नेटिव मेथड के इंटरफेसेस जो जो से इंटरफेस है वो, और उसके बाद उसकी लाइब्रेरी, ठीक है। तो ये दो आर्किटेक्चर थे मेन, पहला जेडीके का आर्किटेक्चर एंड दूसरा जेवीएम का, ठीक है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।